नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, सभी किसानों का होगा दो दो लाख रुपए का कर्जा माफ। 2022 में मिलेंगे सीधे किसानों के केसीसी अकाउंट में कर्ज माफी का लाभ। आपको बता दें, सभी किसानों के बैंक अकाउंट में जो है किसान कर्ज माफी को लेकर दो दो लाख रुपए तक का कर्जा माफ करने की बड़ी खबर आ रही है। आपको इस वीडियो में हम बताएंगे कि किन किन किसानों का कौन कौन सा लोन जो है माफ़ किया जाएगा। साथ ही दोस्तों, अगर आप भी एक किसान हैं और किसान कर्ज माफ़ी की जानकारी प्राप्त करना चाह रहे हैं तो इस वीडियो में शुरू से आखिर तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं राजस्थान तीन लाख किसानों का होगा फायदा, छः हज़ार करोड़ रुपए की कर्ज माफ़ी के लिए यह है सरकार की योजना। जी हाँ दोस्तों, फिर से जो है किसानों को कर्ज माफ़ी का लाभ मिलने वाला है। राजस्थान में तीन लाख किसानों को जो है कर्ज माफ़ी का लाभ यहाँ पे मिलेगा। अशोक गहलोत ने बहुत ही बड़ी घोषणा कर दी है। आपको बता दें, सहकारी क्षेत्र में किसानों का चौदह हजार करोड़ रुपए का कर्ज माफ करने के बाद अब राजस्थान सरकार सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के कर्ज से दबे किसानों को राहत देने की तैयारी में है। इसके तहत सरकार ने बैंकों को प्रस्ताव भेज दिया है कि वह किसानों के लिए एक मुश्त समाधान जैसी योजना लाए। हाल ही में राज्य स्तरीय बैंकर्स कमेटी की बैठक और नाबार्ड के राज्य स्तरीय कर्ज सेमिनार के बाद मुख्यमंत्री ने यह प्रस्ताव जो है सभी बैंकों को जो है भेज दिया है। सहकारी में भी जो है किया गया वादा, यानी कि सहकारी में भी वादा किया गया है। इस मामले की जानकारी रखते हुए एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया है कि बैंकों ने तीन लाख किसानों के छः हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा के कर्ज को जो है एनपीए घोषित कर दिया है। अब राज्य सरकार के बैंकों से एक मुख्य समाधान योजना लाने के लिए कहा है। ऐसी योजना स्टेट बैंक ऑफ इंडिया व अन्य राज्यों में ला चुकी है, यानी कि एसबीआई बैंकों के जितने भी कर्जदार हैं उनके लिए यहाँ पे स्कीम जो है आ चुकी है। इस योजना के तहत किसानों के कर्ज का नब्बे फीसदी बैंक माफ करेगा और दस फीसदी जो है किसानों की तरफ से सरकार चुकाएगी, यानी कि पूरा का पूरा सौ परसेंट जो है यहाँ पे माफ़ किया जाएगा। इसी तर्ज पर अन्य बैंक भी गरीब किसानों को राहत प्रदान करेंगे। एसबीआई के साथ साथ जितने भी अन्य बैंक हैं उनका भी जो है यहाँ पे कर्ज माफ़ किया जाएगा। बैंकों से बातचीत अभी भी जारी है। कांग्रेस सरकार किसानों के कर्ज माफ़ी के बारे में पहले ही घोषणा कर चुकी है। इसके तहत किसानों पर सहकारी बैंकों का पूरा कर्ज व राष्ट्रीयकृत बैंकों का दो लाख रुपए तक का कर्ज माफ किया जाना था। सहकारी बैंकों का कर्ज माफ किया जा चुका है और राष्ट्रीयकृत बैंकों का कर्ज माफ करना बाकी है। पत्रकारों की अनुसार जो है राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा है कि राष्ट्रीय बैंकों से बातचीत जारी है। हमने उनसे कहा है कि अगर उद्योगपतियों के ऋण माफ किए जा सकते हैं तो किसानों के क्यों नहीं। उन्होंने ये भी कहा है कि राज्य सरकार किसानों के हिस्से का दस फीसदी चुकाएगी, बल्कि नब्बे फीसदी जो है बैंक खुद अपनी तरफ से चुकाएगा। राज्य सरकार और बैंकों का उद्देश्य यही है कि किसानों को राहत जो है पहुंचाना है।
इसका जो सीधा सीधा असर है वो 2023 में होने वाले चुनाव पर जो है पड़ने वाला है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा है कि राज्य में कांग्रेस सरकार बनते ही सहकारी बैंकों के चौदह हज़ार करोड़ रुपए जो थे वो चुका दिए गए थे। इसमें पूर्व सरकार का छः हज़ार करोड़ रुपए का लोन था। वहीं राजनीतिक विश्लेषण के अनुसार जो है बैंकों को यह प्रस्ताव स्वीकार कर लिया गया है। तो राजस्थान के तीन लाख किसानों को इसका फ़ायदा मिलेगा। उन्होंने कहा है कि सरकार अपने वादे के मुताबिक हर किसान को दो दो लाख रुपए की सहायता राशि दे और दस फीसदी एनपी जो है उसको ख़त्म करे। उन्होंने ऐसा भी कहा है कि राज्य सरकार दस फीसदी एनपी चुकाने के साथ ही राज्य को 2023 में होने वाले विधानसभा चुनाव को देखते हुए सरकार ने जो फैसला लिया है इसको जल्द ही जो है पूरा किया जाए। तो यहाँ पे खबर यही आ रही है कि किसान कर्ज माफ़ी को लेके 2023 में चुनाव है, इसी को मद्देनज़र रखते हुए एक बार फिर से जो है अशोक गहलोत सरकार किसानों का कर्ज माफ़ करने को लेकर पूरी तरीके से यहाँ पे एक्टिव हो चुकी है। दो दो लाख रुपए तक का कर्ज जो है यहाँ पे माफ़ किया जाएगा। चाहे किसी भी बैंक से आपने ऋण या लोन केसीसी आपने ले रखा है या आप राष्ट्रीय सहकारी बैंक यानी कि कोऑपरेटिव बैंक से भी अगर आपने लोन ले रखा है तो भी आपका दो दो लाख रुपए तक का जो है यहाँ पे कर्ज जो है माफ़ होने वाला है। तो यहाँ पे जैसे ही किसान कर्ज माफ़ी को लेकर कोई भी अपडेट आएगी इसी चैनल पर आपको जानकारी दी जाएगी। इसके लिए चैनल के नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल के साथ जुड़िएगा। पास में बेल घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को जरूर रखिएगा और जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।